आज की जो वीडियो है इसका टॉपिक है theory of irrelevance या फिर Irrelevance Concept of Dividend. इसमें जो है हम करेंगे कि जो theory of irrelevance है, डिविडेंड्स जो है शेयर्स के प्राइजेस को इन्फ्लुएंस नहीं करते या फिर फर्म की वैल्यू के ऊपर जो है वो कोई इन्फ्लुएंस नहीं पड़ता कि ऑर्गेनाइजेशन जो है वो डिविडेंड पे कर रही है या नहीं कर रही है, उस चीज़ का कोई भी इन्फ्लुएंस जो है वो शेयर के प्राइजेस पर या फर्म के मार्केट फर्म की वैल्यू के ऊपर कोई नहीं पड़ता है। तो इसमें मैंने आपको जैसे पिछली वीडियो में बताया था कि जो हमारी theory of irrelevance है या फिर relevance Irrelevance Concept of Dividend है, इसमें जो है दो अप्रोचेज हैं। एक जो है हमारी Residual Approach है और दूसरा Modigliani and Miller Approach है। Modigliani and Miller Approach है, उसको हम MM approach भी बोल देते हैं। तो पहले Residual Approach के बारे में कर लेते हैं। तो according to this theory the dividend decisions have no effect on the wealth of share holders और प्राइसेस ऑफ the share. जैसे मैंने बताया कि इसका इसमें कह रहा है कि डिविडेंड डिसीजंस का शेयर होल्डर्स की वेल्थ के ऊपर भी और शेयर के प्राइसेस के ऊपर भी, दोनों चीज़ों के ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता। And hence it is irrelevant so far as the valuation of firm is concerned. तो फर्म की वैल्यूएशन के लिए भी जो है वो इरेलीवेंट है dividend decision. This theory regards dividend decisions merely a part of financing decision because the earnings available may be retained in the business for reinvestment. तो ये कह रहे हैं कि फाइनेंसिंग डिसीजन के ऊपर डिपेंड करता है। आ, वो अगर ऑर्गेनाइजेशन को फाइनेंस की ज़रूरत है तो उसको बिजनेस में री इन्वेस्ट करेगी, और अगर नहीं है requirement, but if the funds are not required, अगर नहीं है ज़रूरत तो बिजनेस जो है उसको जो है वो एज डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट कर सकती है। यानी कि फर्स्ट प्रेफरेंस किसको है कि ऑर्गेनाइजेशन को अगर री इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत है तो री इन्वेस्टमेंट के लिए जो है उसने फंड्स को बिजनेस में री इन्वेस्ट कर देना, बट अगर फंड जो है रिक्वायर्ड नहीं है तब जो है वो ऑर्गेनाइजेशन डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट करती है। यानी कि अगर जो प्रॉफिट है उस प्रॉफिट के लिए उसका जो है वो कोई प्रॉफिटेबल यूज़ नहीं है, री इन्वेस्टमेंट के लिए यूज़ नहीं है, तब ऑर्गेनाइजेशन जो है वो डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट करती है। यानी कि अगर बच गया तो उसको जो है पे करना है। तो लिखा है देखो, thus the decision to pay dividends और retain the earnings may be taken as residual decision, कि अगर बच गया तो दे दो शेयर होल्डर्स को, बट अगर हमारे पास जो है वो प्रॉफिटेबल इन्वेस्टमेंट्स हैं, री इन्वेस्टमेंट के लिए जरूरत है तो पहले री इन्वेस्टमेंट करो, बट अगर नहीं है तो उसको जो है वो शेयर होल्डर्स को डिस्ट्रीब्यूट कर दो। इसलिए जो है इसको Residual Approach भी बोलते हैं। This theory assumes that investors do not differentiate between dividends and retentions by the firm. तो इसकी एक अजम्पशंस हैं, जितनी भी थ्योरीज रहती है उनकी अपनी अपनी अजम्पशंस होती है। तो इस थ्योरी की एक अपनी एक अजम्पशन है कि uh, जो शेयर होल्डर्स हैं उनको चाहे वो डिविडेंड दे दो, चाहे उस प्रॉफिट को बिजनेस में रिटेन कर लो, उनको उस चीज़ का कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वो दोनों चीज़ों को सेम ही मानते हैं, उनमें कोई डिफरेंस नहीं मानते हैं कि उनको पता है कि ऑर्गेनाइजेशन ने प्रॉफिट कमा लिया है, चाहे उसको बिजनेस में री इन्वेस्ट किया तब भी उन्हीं का ही है, और अगर उसको जो है वो एज डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट कर दे तब भी उनको मिल रहा है। तो उन दोनों में वो कोई डिफरेंस नहीं करते हैं। Their basic desire is to earn higher return on investment की जो उनकी रिटर्न है, इन्वेस्टमेंट जो उन्होंने की हुई है, जो शेयर में उन्होंने पैसा लगाया हुआ है, उसके ऊपर जो है वो हायर रेट ऑफ रिटर्न उनको मिले, ये उनका जो है वो बेसिक ऑब्जेक्टिव रहता है।
रिटर्न जो है वो मैक्सिमम होनी चाहिए। बेशक वो रिटर्न के फॉर्म में जो उनको प्रॉफिट हुआ है वो प्रॉफिट उनको डिविडेंड की फॉर्म में डिस्ट्रीब्यूट किया जाए या ना किया जाए, बट वो अपने जो है वो रिटर्न के ऊपर जो है वो प्रॉफिट्स एक्सपेक्ट करते हैं कि higher rate of return, higher rate of profit जो है उनको मिले। तो ये थी Residual Approach, जिसमें जो है वो सिर्फ ये मान के चलते हैं हम कि डिविडेंड डिसीजंस का कोई इन्फ्लुएंस नहीं है, ना शेयर के प्राइसेस पर, ना उनके मार्केट प्राइस पर, ना शेयर होल्डर्स की वेल्थ पर। और ये डिसीजन सिंपली डिपेंड करता है कि ऑर्गेनाइजेशन को जो है वो फंड्स की रिक्वायरमेंट है री इन्वेस्टमेंट के लिए तो फंड्स री इन्वेस्ट कर दिए जाएँ, अगर नहीं है, बचते हैं प्रॉफिट्स, तो उनको जो है वो एज डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाए। और शेयर होल्डर्स जो है वो ये चाहते हैं कि उनकी रिटर्न मैक्सिमाइज हो, आ, उनके लिए जो है वो डिविडेंड भी और फर्म के द्वारा जो अर्निंग्स रिटेन की हैं दोनों चीज़ें सेम है, उन दोनों में कोई डिफरेंस नहीं मानते हैं, वो दोनों चीज़ों को सेम लेके चलते हैं। देन सेकंड जो मैंने बताया था कि आपको एक इंपॉर्टेंट अप्रोच है Modigliani and Miller approach, और इसको MM model भी बोल देते हैं इन शॉर्ट, अगर आपके पास M and M, M and M भी बोल देते हैं, Modigliani and Miller approach भी बोल देते हैं, Modigliani and Miller theory भी बोल देते हैं। तो अगर इन शॉर्ट आता तो MM approach भी आ जाता है, या फिर अगर पूरा कंप्लीट नाम लिया जाए तो Modigliani and Miller approach. ये भी बेसिकली यही कह रही है कि इसका जो है Irrelevance Theory का ही पार्ट है। तो Modigliani and Miller have expressed in the most comprehensive manner in support of the theory of irrelevance. तो Irrelevance में उन्होंने जो है वो उसको बताया, कॉम्प्रिहेंसिव मैनर में जो है वो डिटेल्ड फॉर्म में बताया है कि वो इररेलेवेंट कैसे है। They maintain the dividend policy has no effect on market price of shares and the value of uh, the firm is determined by the earning capacity of the firm or its investment policy. तो ये कह रहे हैं कि जो Dividend Policy है उसका कोई इफेक्ट नहीं है हाँ, मार्केट प्राइस ऑफ शेयर पर या फर्म की वैल्यू पर। जैसे मैंने पहले बताया था कि theory of irrelevance यही कहती है कि उसका जो है वो मार्केट प्राइस पर भी कोई फर्क नहीं पड़ता और जो है ना ही जो है उसके फर्म की वैल्यू के ऊपर कोई फ़र्क पड़ता है, क्योंकि जब शेयर के प्राइसेस के ऊपर फ़र्क नहीं पड़ेगा तो फर्म की वैल्यू के ऊपर भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो ये जो है वो theory of irrelevance है, is determined by the earning capacity of the firm. तो जो फर्म की वैल्यू है, ये इसका कहना है कि फर्म की जो वैल्यू है उसकी अर्निंग कैपेसिटी के ऊपर डिपेंड करती है कि जो ऑर्गेनाइजेशन है वो अपनी इन्वेस्टमेंट्स पर क्या रेट ऑफ रिटर्न अर्न कर रही है। The splitting of earnings between retentions and dividends may be in the manner of uh, the firm likes does not affect the value of the firm. तो कहने का मतलब कि जो स्प्लिट करना है, अलग-अलग करना है, जो आपकी अर्निंग्स हैं उन अर्निंग्स को रिटेंशंस में और रिटेन्ड अर्निंग्स में और रिटेंशंस में, और दूसरा जो है वो डिविडेंड्स में जो उसको अलग-अलग करना है, वो, वो फर्म जैसे चाहे अपना डिसीजन ले सकती है, क्योंकि इस डिसीजन से फर्म की वैल्यू के ऊपर कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। अल्टीमेटली जो फ़र्क पड़ेगा वो किससे पड़ता है कि जो उसने अपनी इन्वेस्टमेंट की हुई है उस इन्वेस्टमेंट के ऊपर उसको कितनी रिटर्न मिल पा रही है। और हर, जैसे मैंने बताया था कि हर एक थ्योरी की एक अपनी कुछ एजम्पशंस हैं, तो इस MM approach की या Modigliani and Miller approach या MM model की जो कुछ एजम्पशंस हैं, perfect capital markets, perfect capital markets का मतलब कि आ, पर जो इन्वेस्टर्स हैं उनके पास भी मल्टीपल ऑप्शंस हैं और ऑर्गेनाइजेशंस के में इन्वेस्ट करने वाले भी जो है वो बहुत सारे लोग हैं, यानी कि इन्वेस्टर्स को भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, कहीं से भी वो इन्वेस्टमेंट अपनी रिलीज कर सकते हैं, कहीं पर भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। ऐसी कंपनीज को जो है वो इन्वेस्टर्स की कोई कमी नहीं है और जैसे अगर एक इन्वेस्टर वहाँ से छोड़ता है तो दूसरा इन्वेस्टर उसमें कंपनी में इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो परफेक्ट कैपिटल मार्केट है, रैशनल इन्वेस्टर्स हैं, सोच समझ के डिसीजन लेने वाले हैं और अपनी अर्निंग्स को ध्यान में रखते हैं, अपने फ्यूचर को ध्यान में रखते हैं और फ्यूचर अर्निंग्स को ध्यान में रख के डिसीजन लेते हैं। Absence of tax discrimination between dividend income and capital appreciation, की जो टैक्स टैक्स रेट्स हैं वो चाहे वो डिविडेंड इनकम है या कैपिटल एप्रिसिएशन है। डिविडेंड इनकम का मतलब तो जैसे आपका सौ रुपये का शेयर है, सौ रुपये के ऊपर आपको जो है वो कंपनी कह रही है कि टेन परसेंट डिविडेंड, यानी कि दस रुपये जो है वो डिविडेंड पे करेंगे, वो डिविडेंड इनकम होगी। और अगर वही सौ रुपये का शेयर जो है आपने सौ रुपये इन्वेस्ट किए थे बट उसका मार्केट प्राइस जो है वो वन फोर्टी रुपीज़ हो जाता है, मार्केट में वो सौ रुपये वाला शेयर एक सौ चालीस में बिक रहा है, यानी कि फोर्टी रुपीज़ आपकी जो है वो कैपिटल एप्रिसिएशन है। तो वो जो कैपिटल गेन्स हैं आपके या डिविडेंड इनकम है, दोनों के टैक्स रेट में कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं है, सेम रेट से जो है उसके ऊपर टैक्स लगता है। ये इनकी एजम्पशन हैं, दे मे और मे नॉट एग्जिस्ट की वो प्रैक्टिकली एप्लीकेबल हो भी सकती हैं और नहीं भी हो सकती, बट इन्होंने जो अप्रोच अपनी बनाई है उस अप्रोच में ये एजम्पशंस लेके बनाई है। Firm has rigid investment policy, firm की जो है वो इन्वेस्टमेंट पॉलिसी रिजिड है, उसमें कोई चेंज जो है वो समय के साथ नहीं किया जाता, जैसे इन्वेस्टमेंट करनी है ऑर्गेनाइजेशन ने वैसे ही इन्वेस्टमेंट की जाती है। Its dividend policy may have no influence on market price of shares, तो उसकी Dividend Policy का जो है वो कोई भी प्रभाव जो है वो शेयर्स के मार्केट प्राइस के ऊपर नहीं पड़ता है। ये हमने स्टार्टिंग में बता दिया और ये एज्यूम भी करके चलते हैं कि जो है फर्म की मार्केट वैल्यू के ऊपर उसका कोई इफेक्ट नहीं है। तो इसके लिए कुछ इन्होंने फॉर्मूले दिए हैं इसको सपोर्ट करने के लिए कि उन फॉर्मूले की हेल्प से जो है आप कैलकुलेट कर सकते हैं कि फर्म की वैल्यू इन केस की फर्म डिविडेंड पे कर रही है तो क्या वैल्यू आएगी और फर्म डिविडेंड नहीं पे करती है तो क्या वैल्यू आएगी, और फिर उसको कंपेयर कर सकते हैं कि उसकी वैल्यू चेंज हो रही है या सेम रह रही है। तो इसमें कुछ स्टेप्स इसने बताए हैं कि स्टेप वन में हम क्या करते हैं कि calculation of market price of share at the beginning of the period या फिर at the end of the period, जो भी हमारी रिक्वायरमेंट है कि अगर बिगिनिंग का चाहिए तो और एंड का चाहिए तो उसके लिए कुछ फॉर्मूला इसने दिया हुआ है। तो अगर हमने जो है वो बिगिनिंग ऑफ द फर्म, ये वाला फॉर्मूला आपको थोड़ा सा जूम कर लेते हैं, तो calculation of market price of share at the beginning of the period, तो इसमें क्या है कि P zero is equal to D one plus P one divided by one plus K E. तो पी ज़ीरो क्या है कि करंट प्राइस निकालना आपने कि आज के टाइम पे जो है वो शेयर का प्राइस कितने रुपए चला हुआ है वो प्राइस निकालना है। और डी वन का मतलब है dividend at the end of the period, जिस पीरियड की आप बात करें उसके एंड में जो है वो कंपनी कितना डिविडेंड पे करेगी। पी वन का मतलब market price per share at the end of the period. और जैसे मैंने कॉस्ट ऑफ इक्विटी के टाइम पे बताया था आपको कि जब डी वन का मतलब होता है कि at the end of the period, और अगर डी ज़ीरो या पी ज़ीरो है तो वो at the beginning of the period है। तो जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है पी ज़ीरो तो वो बिगिनिंग ऑफ द पीरियड के लिए है, पी ज़ीरो जो है वो बिगिनिंग ऑफ द पीरियड के लिए, और पी वन का मतलब जो है वो At the end of the period के लिए। एंड के ई का मतलब जो है वो कॉस्ट ऑफ इक्विटी है या इक्विटी कैपिटलाइजेशन रेट, जो भी डिसाइड कर लेंगे तो, या कुछ भी कह सकते हैं। कहने का मतलब कि कॉस्ट ऑफ इक्विटी भी बोल सकते हैं या इक्विटी कैपिटलाइजेशन रेट भी बोल सकते हैं, वो आपका के ई हो गया। And calculation of market price of share at the end of the year, अगर at the end of the year आपने उसका शेयर का प्राइस निकालना है तो उसके लिए फॉर्मूला है P one is equal to P zero into one plus K E minus D one. तो जहाँ पर पी जीरो का मतलब करंट प्राइस ऑफ शेयर है, डी वन का मतलब जो है वो dividend at the end of the period है, और पी वन का मतलब market price per share at the end of the period, and K E का मतलब कॉस्ट ऑफ इक्विटी और कैपिटलाइजेशन रेट। ये दोनों फॉर्मूले में से अगर एक भी फॉर्मूला आपको याद रहता है तो दूसरा अपने आप बना सकते हैं। आ, दूसरा अपने आप बनाने के लिए क्या है कि जैसे हमने यहाँ पे लिया हुआ था P zero equal to D one plus P one और divided by one plus K E. D one का मतलब कि एट द एंड ऑफ कितना डिविडेंड मिलेगा और एट द एंड ऑफ उसका कितना प्राइस हो जाएगा, और उसको one plus cost of equity से डिवाइड कर देते हैं तो फिर जो है उसका करंट प्राइस आता है। तो इसी फॉर्मूले से ये वाला भी निकाल सकते हैं। तो अगर आप क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो देख रहे होंगे कि पी जीरो को वन प्लस के ई से मल्टीप्लाई कर दिया और पी वन निकालना था तो पी वन निकालने के लिए डी वन इधर प्लस में है, इधर आके माइनस में हो गया। तो इस तरह से आप इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। देन सेकंड स्टेप में जो हमने क्या करना है कि नंबर ऑफ शेयर्स निकालने होते हैं कि कितने शेयर्स इशू करने पड़ेंगे, कि इनकेस की फर्म ने डिविडेंड पे किया है तो अलग रहेगा क्योंकि, और अगर नहीं पे किया है तो अलग रहेगा, क्योंकि क्या है कि जितनी इन्वेस्टमेंट वो आपको इन्वेस्टमेंट की रिक्वायरमेंट है उसमें से कितना आप रिटेन्ड अर्निंग से फाइनेंस कर सकते हैं। तो अगर आपने डिविडेंड नहीं पे किया होगा तो टोटल रिटेन्ड अर्निंग से फाइनेंस कर सकते हैं, बट अगर आप कुछ परसेंटेज डिविडेंड की पे कर देते हैं तो आपकी रिटेन्ड अर्निंग्स कम हो जाएंगी और एक्सटर्नल फाइनेंसिंग जो है वो आपकी बढ़ जाएगी। तो इसलिए नंबर ऑफ शेयर्स निकाले जाते हैं। एम का मतलब है यहाँ पर number of shares, M means number of shares कि कितने शेयर्स जो है वो ऑर्गेनाइजेशन ने इशू करने हैं। तो उसके लिए क्या फॉर्मूला है, आई इन्वेस्टमेंट रिक्वायर्ड कि कितनी इन्वेस्टमेंट करनी है, उसमें से माइनस करना है किस चीज़ का difference, total earnings of the firm during the period की कंपनी के पास कितनी अर्निंग्स हैं, कितनी रिटेन्ड अर्निंग्स हैं, उसमें से क्या माइनस करना है। एन का मतलब है नंबर ऑफ शेयर्स आउटस्टैंडिंग की कितने शेयर्स कंपनी के पास हैं, और डी वन का मतलब है dividend at the end of the period. तो यहाँ पे समझ भी आ रहा होगा आपको कि अर्निंग में से डिविडेंड माइनस कर दिए, अर्निंग में से जो हमारी टोटल अर्निंग्स हैं उसमें से पर शेयर डिविडेंड को मल्टीप्लाई किया किससे हमने, नंबर ऑफ शेयर से, तो टोटल डिविडेंड आ गया कि इतना डिविडेंड हमने पे किया, इतनी अर्निंग्स हैं, इतना डिविडेंड पे कर दिया, यानी कि कितना बैलेंस हमारे पास जो है वो अर्निंग्स बची हुई हैं वहां से निकल जाएगा कि अर्निंग्स से डिविडेंड पे करने के बाद कितना बचा हुआ है आपके पास। और ये है आपकी इन्वेस्टमेंट रिक्वायर्ड कि कितनी इन्वेस्टमेंट करनी है, उसमें से हमारे पास इतनी अर्निंग्स जो है वो बच जाएंगी डिविडेंड पे करने के बाद, वो हमने माइनस कर दिया, यानी कि एक्सटर्नल सोर्सेज से हमें कितना फंड्स रेज करना पड़ेगा और उसको जो है वो डिवाइड करना है पी वन से, यानी कि market price per share at the end of the period. इससे नंबर ऑफ शेयर्स आ जाएंगे कि कितने शेयर्स हमने इशू करने हैं।
Then step number three में हम जो है फर्म की वैल्यू कैलकुलेट करते हैं। ये आपका स्टेप चले हुए हैं MM approach के अकॉर्डिंग। तो सबसे पहले आपने उसकी शेयर की मार्केट वैल्यू निकालनी है। मार्केट वैल्यू निकालने के बाद आपको पता चल जाएगा कि आप जो है वो कितने शेयर्स इशू करेंगे, और जब शेयर्स के इशू के बारे में बात आ जाएगी तो उसके बाद आप वैल्यू ऑफ फर्म निकाल सकते हैं। तो current value of the firm की जो है वो N into P zero, current जो प्राइस है शेयर का उसको जो है नंबर ऑफ शेयर से आप डिवाइड मल्टीप्लाई कर देंगे तो वैल्यू ऑफ फर्म आ जाती है। देन इसका फॉर्मूला जो है N plus M multiplied by P one minus within bracket लिखना I minus E divided by one plus K E. तो uh, इसमें एन का मतलब है number of shares outstanding at the beginning of the period, की बिगिनिंग में स्टार्टिंग में कितने शेयर्स हैं ऑर्गेनाइजेशन के पास, और एम का मतलब है कितने शेयर्स इशू करने हैं, जो हमने पिछले वाले फॉर्मूले में निकाला था। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि number of shares to be issued उसको हमने एम से दिखाया था और यहाँ पे हमने लिख लिया है एन जो पहले से हैं, एम का मतलब जो हमने नए इशू करने हैं और उनका करंट मार्केट प्राइस, इससे आप उसको मल्टीप्लाई कर देंगे। माइनस करना है difference of investment required minus earnings की कितनी अर्निंग्स हमारे पास अवेलेबल हैं, और उसको डिवाइड करना है आपने वन प्लस के ई, के ई का मतलब है कॉस्ट ऑफ इक्विटी, इससे जो है वो वैल्यू ऑफ फर्म आ जाएगी। तो ये शायद आपको समझ में आ गया होगा कि जो theory of irrelevance है उसमें हम कैसे कैलकुलेशन करते हैं, और उस कैलकुलेशन के लिए जो है आपको theory of irrelevance दो अप्रोचेज हैं बेसिकली, एक Residual Approach एंड दूसरी है MM approach. और MM approach जो है वो विद प्रूफ जो है वो कर, प्रूव करे, करती है कि सपोर्ट दिए उन्होंने अपने थ्योरी को कि फर्म अगर डिविडेंड पे करती है या नहीं करती है, उन दोनों केसेस में फर्म की वैल्यू के ऊपर कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो इसको हम विद एग्जांपल जो है वो नेक्स्ट वीडियो में करेंगे कि कैसे जो है इन स्टेप्स से हम फर्म की वैल्यू निकाल सकते हैं, और जो फर्म की वैल्यू है वो डिविडेंड पे करने से या ना करने से जो है उसकी फर्म की वैल्यू के ऊपर कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। Then okay, thank you.